हेलो एवरीवन, मैं हूं Megha Balani and welcome to all of you. और आज का हमारा मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है कंजक्शन। कंजक्शंस क्या होते हैं पहले उनको समझते हैं, ये इतना ज़रूरी क्यों है पढ़ने के लिए और आप सबको भी क्यों इंपॉर्टेंट लग रहा है ये। क्वेश्चंस अगर देखेंगे तो उससे रिलेटेड दो से तीन Marks का क्वेश्चन आएगा, that's it. But हमारी जो राइटिंग स्किल्स होती हैं, जो हम लिखते हैं, वहाँ पर कंजक्शन का बहुत ज़्यादा रोल होता है। तो आप जब भी अपने आंसर्स को लिखोगे या कोई भी चीज़ आप जब राइटिंग कर रहे हो तो कंजक्शन क्या करते हैं, हमें हमारे एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस में स्विच करने में हेल्प करते हैं। मतलब हम एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस को जब कनेक्ट करने करना चाहते हैं तब हम कंजक्शन को यूज़ करते हैं। तो कंजक्शन जिसको आप सिंपल कह सकते हो कनेक्टर। कनेक्टर क्या होते हैं, कोई भी दो सेंटेंस, कोई भी दो बातें, कोई भी दो क्लॉज, कोई भी दो फ्रेज, कोई भी दो चीज़ें जिनको हम कनेक्ट करने का काम करते हैं, उसके लिए हम कंजक्शंस को यूज़ करते हैं। ठीक है, तो कंजक्शन को समझेंगे। कंजक्शन अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत डीप में और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप एक बार में नहीं समझ पाओगे। इसको आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। हर बार आपको लगता है कि नहीं ये कंजक्शन मुझे बहुत अच्छा लगता है या ये चीज़ जो है ये इंपॉर्टेंट है, तो उसके आपको काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो कंजक्शन मैं सिर्फ ओवरऑल उतना पढ़ाऊंगी जितना आपके एग्जाम से रिलेटेड आ सकता है, मैं उतना ही पढ़ाऊंगी। अदरवाइज वो बहुत बड़ा टॉपिक है और आप उसको आराम से टाइम से धीरे धीरे समझते समझते और ज़्यादा उसको डीप में समझोगे। लेकिन सिर्फ मैं अभी आपका बेस स्ट्रॉन्ग कर रही हूँ कि कंजक्शन होता क्या है, कितने टाइप के कंजक्शंस होते हैं, आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा कंजक्शन से, उस पर डिस्कस करेंगे कि कौन सी चीज़ें आती हैं, किस तरह से क्वेश्चन आएगा, जिसको आपको सॉल्व करते समय ध्यान रखना है कि हमें कैसे कैसे यूज़ करना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं कंजक्शन। सबसे पहले कंजक्शन की डेफिनेशन देख लेते हैं, कंजक्शन होता क्या है, जो तो हमने समझ ही लिया है verbally. A conjunction is a word that joins words and sentences together. किसी भी वर्ड को, दो वर्ड्स हैं उनको ज्वाइन करने के लिए, किसी सेंटेंस को ज्वाइन करने के लिए हम कंजक्शंस को यूज करते हैं। जैसे क्या दे रखा है, I like bread and butter. ठीक है, तो I like bread and butter. अब यहाँ पर आपको देखोगे तो आपको ब्रेड और बटर दो वर्ड्स दिख रहे हैं और इन दो वर्ड्स को उन्होंने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया किससे, एंड से। और अगर इसी को मैं सेंटेंस को ऐसा लिखा होता, I like bread, I like bread and I like butter, ठीक है, ये इस तरह से सेंटेंस होता। तो हमने इसको शॉर्ट कर दिया, हमने क्या कर दिया, I like bread and butter, क्योंकि हमको इसका सब्जेक्ट और इसका वर्ब दोनों का सेम सेम दिख रहा था, तो हमने क्या किया, सब्जेक्ट वर्ब सिमिलर है तो उनको लेके जो अलग अलग वर्ड्स थे उनके बीच में हमने क्या कर दिया, कंजक्शन लगा दिया। और अब हम सेंटेंस क्या बोल रहे हैं, I like bread and butter, मुझे ब्रेड एंड बटर पसंद है। ठीक है, तो ब्रेड अलग से पसंद थी, बटर अलग से पसंद था, लेकिन फिर दोनों को ज्वाइन करके हमने क्या बोल दिया, ब्रेड एंड बटर। सेम ऐसे ही क्या दे रखा है, I shall either read और राइट अ बुक। मैं क्या करता हूं, मैं क्या करूंगा, मैं या तो रीड करूंगा या फिर राइट करूंगा। क्या राइट या रीड करूंगा? बुक। तो ईदर और, नीदर नॉर, ऐसे भी हम पेयर्स देखेंगे कौन सा कब यूज होता है। तो ईदर और कब यूज होता है? जब आप किसी चीज के दो के बारे में बता रहे होते हो, या तो ये या तो ये, हम बोलते हैं ना हिंदी में या तो ये है या तो ये। तो जब दो चीजों के बारे में जब आप कहते हो तब उन दो बातों के लिए हम क्या यूज करते हैं? ईदर और, नीदर नॉर, सॉरी ईदर और यूज करते हैं। नीदर नॉर नहीं के बारे में कहते हैं। जब बोलते हैं ना ना तो ये ना तो ये, ना तुम ना तुम, ना वह ना ये, तब आप ना ना के लिए यूज करते हो किन्हीं दो चीजों के लिए, तब हम नीदर नॉर को यूज करते हैं। ठीक है, तो हमने एंड समझा कि कैसे होता है, ईदर और को समझा, ये सभी क्या है, ये कंजक्शन है। तो अब डीप में समझेंगे कि कंजक्शंस कौन कौन से होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। कंजक्शन थ्री टाइप्स के होते हैं। एक होता है हमारा कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस, दूसरे होते हैं हमारे सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, और थर्ड होते हैं हमारे कोरिलेटिव कंजक्शन। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन क्या होंगे? कोई भी दो सेंटेंस होंगे, उन दो सेंटेंस को जोड़ते हैं तब हम कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस को यूज करते हैं। दूसरा है सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कौन से होंगे? ऐसे कंजक्शन होंगे जिसमें हमने अब जब क्लॉज पढ़ा था तब हमने देखे थे वहां पर सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कि ऐसे कंजक्शन होते हैं जिसमें एक मेन क्लॉज होता है आपका, एक मेन सेंटेंस होता है और उसके ऊपर कोई डिपेंड क्लॉज होता है, और जो डिपेंड क्लॉज होता है उसके साथ कोई ना कोई ऐसा कंजक्शन लगा होता है जिससे हमको समझ में आता है कि बात जो है वो कंप्लीटली किसी पर डिपेंड है, कोई बात है वो कंप्लीटली किसी पर डिपेंड है, उसी को ही हम क्या कहते हैं, सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस कहते हैं। कोरिलेटिव कंजक्शन कैसे होते हैं? हमेशा पेयर में होते हैं, neither nor, either or, so that, ठीक है, और जैसे सो that हो गया, सच that हो गया, ठीक है, ऐसे जितने भी नॉट ओनली बट ऑल्सो, ये सारे क्या है, पेयर्स में होते हैं। तो जो चीजें पेयर में होती हैं उनके लिए हम कोरिलेटिव कंजक्शंस को यूज करते हैं। ठीक है, तो आपके एग्जाम में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो होता है वो इंपॉर्टेंट होता है आपका एक तो कोरिलेटिव कंजक्शंस, क्योंकि यहाँ पर क्या होते हैं, आपको एक सेंटेंस दिया जाएगा, दो सेंटेंस होंगे और आपको ब्रैकेट में लिख के दिया जाएगा कि हमको, आप हमें इस कंजक्शन से इसको चेंज करके फिर से सेंटेंस को रीराइट करो। फिर वो चाहे कोई भी कंजक्शन हो सकता है, आपको कह सकते हैं कि एंड से करो तो को कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से हो जाएगा, एंड से हो जाएगा, या फिर कहा जा सकता है नॉट ओनली बट ऑल्सो के साथ करो, ईदर और नीदर नॉर के साथ करो, ईदर और के साथ करो या नीदर नॉर के साथ करो, कैसे भी आपके सामने आ सकता है। तो आपको समझना है कि मुझे एक सेंटेंस, दो सेंटेंस दे रखे हैं तो कब मुझे कैसे करना है और क्या-क्या गलतियां कर देते हैं हम, वो भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, अदरवाइज कंजक्शन बहुत बड़ा है, डीप में पढ़ेंगे तो काफी क्लासेस ले सकते हैं, लेकिन आज हम सिर्फ उतना पढ़ेंगे जितना हमारे एग्जाम्स में आने वाला है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस क्या होते हैं। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन ये क्या करते हैं, कोई भी दो वर्ड्स को ज्वाइन करते हैं, कोई भी दो क्लॉज को ज्वाइन करते हैं। क्लॉज क्या होते हैं, जहां पर हमको एक सब्जेक्ट मिल जाए, एक वर्ब मिल जाए और उससे हम अपनी बात सही तरीके से कह पा रहे हैं, वो समझ में आ रहा है, वर्ब हो और सब्जेक्ट हो, उसको हम क्लॉज कहते हैं। तो क्लॉज सेंटेंस होता है, बिल्कुल सेंटेंस भी होता है। तो क्लॉज या फिर सेंटेंस ऑफ इक्वल रैंक, जो एक समान के रैंक के होते हैं, यानी जिसमें एक सेंटेंस है जो कंप्लीटली कंप्लीटली अगर उसको अलग से लिखा जाए तो वो अपना अर्थ पूरा पूरा दे रहा होगा, और दूसरे वाले सेंटेंस को भी लिख दे अगर अलग से तो वो भी अपना अर्थ पूरा पूरा दे रहा दे रहा होगा। और जो बीच में जो कंजक्शन है उसको अगर हम हटा दें तो उससे कोई फर्क नहीं पड़े कि दोनों बातें जो हैं हमको अंडरस्टूड हो रही हो, वो हमारे सारे कौन से कंजक्शन होते हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे यहाँ पे क्या दे रखा है, Chandan and Kundan are playing, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि वर्ड्स को ज्वाइन करता है, तो दो वर्ड्स हैं, कौन कौन से, एक है चंदन, एक है कुंदन, ठीक है। तो दो वर्ड्स को ज्वाइन कर रहा है। दूसरा है I like you and your friend, मैं तुम्हें और तुम्हारे दोस्त को पसंद करता हूं। तो यहाँ पे you, your friend, यानी दो प्रोनाउंस को भी ये क्या करता है, ऐड करने का काम करता है। तो दो वर्ड्स हो सकते हैं, दो प्रोनाउंस हो सकते हैं, दो क्लॉज हो सकते हैं। नेक्स्ट देखो, she writes rapidly and beautifully, वो कैसे लिखती है, रैपिडली मतलब लगातार लिखती है, और कितना अच्छा लिखती है, बहुत ही ब्यूटीफुल लिखती है। तो अगर इस सेंटेंस में अलग अलग से होता, कैसा होता, she right rapidly, फिर लिखा होता she writes beautifully, तो she writes लिखा हुआ है ब्यूटीफुली एंड रैपिडली, तो दोनों क्या है, अलग अलग सेंटेंस है, लेकिन दोनों में जो काम हो रहा है, जो सब्जेक्ट है, जो वर्ब है, सिमिलर है। तो एक बार ले लो और उसके साथ जो दो वर्ड्स जो अलग अलग बार यूज हुए हैं उसको एंड के साथ ज्वाइन कर लो, तो बन गया हमारा पूरा सेंटेंस। नेक्स्ट है the sun rise in the east and set in the west. Sun जो है वो क्या करता है, उगता है ईस्ट में और अस्त होता है कहां पर, वेस्ट में। तो ये दो चीजें हैं जिसमें क्या है, ये दो फ्रेज हैं। तो इन दो फ्रेज को क्या कर रहे हैं, ऐड करने के लिए भी हम क्या कर रहे हैं, कंजक्शंस को यूज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं सिर्फ ये समझा रही हूँ कि कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस होते क्या हैं। अगर मैं यहाँ से एंड हटा दूं तो क्या होगा, तब ऐसा हो जाएगा Kundan are Kundan is playing, Chandan is playing, दो लोग थे, दोनों प्ले कर रहे थे और दोनों को मैंने ऐड करके इस तरह से बना दिया। तो इन दो सेंटेंस में अगर मैंने दोनों को अलग कर दिया तो भी इनका मीनिंग समझ में आ रहा है, ऐसा नहीं है कि नहीं समझ में आ रहा है। सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन में ये प्रॉब्लम आएगी कि हमको देखना पड़ेगा कि जैसे ही किसी के साथ सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन जुड़ा हुआ है जिस सेंटेंस के साथ, उसको आप अलग से लिखो, आपको समझ में नहीं आएगा कि बात के आगे क्या है, कि आगे क्या बोलना चाहते हैं, बात इनकम्प्लीट लग रही होगी हमको, तो वो हमारे सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं। नेक्स्ट है he is the man of he is the man who earns honestly and whose son spends all. तो यहाँ पे भी क्या है, एंड लगा के ये पूरा पूरा सेंटेंस यहाँ बता रहे हैं कि एक मैन है जो क्या करता है, ईमानदारी से कमाता है और उसका सन जो है वो क्या करता है, सारा जो मनी है वो खर्च कर देता है, स्पेंड कर देता है। तो दोनों सेंटेंस अलग अलग हैं, दोनों को अलग अलग लिखेंगे तो इजीली दोनों का अर्थ जो है हमको समझ में आ रहा है। तो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस ये होते हैं, ठीक है। अब वन बाय वन देखेंगे कि कौन कौन से कंजक्शंस होते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन में। तो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन जो होते हैं वो बेसिकली कितने होते हैं, कुछ ये होते हैं, कौन कौन से हैं, फॉर, एंड, नॉर, बट और येट एंड सो। अगर हम देखेंगे फॉर, तो फॉर देखते हैं हमको ये लगता है कि ये तो मैम प्रेपोजिशन है, बिल्कुल ये प्रेपोजिशन ही है, लेकिन हम फॉर को जब एज अ कंजक्शन यूज करते हैं तो इसका मतलब हम क्या बता रहे हैं, किसी चीज का हम कारण बता रहे हैं, ठीक है। तो फॉर तब यूज करते हैं। तो अगर हम इसे एज अ कंजक्शन यूज करें, जब आपको लग रहा है कि किसी सेंटेंस में हम एक सेंटेंस कंप्लीट हो रहा है उसके बाद हम फॉर लगा के दूसरा सेंटेंस स्टार्ट कर रहे हैं, तो फॉर वहां पर क्या काम कर रहा है, एक कारण बता रहा होगा, एक रीजन बता रहा होगा, तब हम फॉर को यूज करते हैं। नेक्स्ट क्या है, एंड। एंड हमको सबको ही पता है, एंड का मतलब होता है तथा, ठीक है। जब हम हम किसी दो चीजों के बारे में बात करते हैं तब यूज करते हैं। नॉर, नॉर होता है जब हम नहीं के बारे में बात कर रहे हैं, ये अपने आप में नेगेटिव होता है। बट जिसको हम हिंदी में कहते हैं क्या, लेकिन। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, कोई बात अगर आप कह रहे हो फिर उसके साथ लेकिन लगा के कोई बात कह रहे हो तो इसका मतलब क्या है, एक बात बोली गई है, फिर उसी बात को कंटिन्यू करने के लिए हमने क्या लगाया है, बट लगा के आगे हमने उसी सेंटेंस को आगे बढ़ाया है। लेकिन अगर हम बट को अगर हटा दें तो दोनों सेंटेंस अपना अपना पूरा पूरा अलग से अर्थ रख पा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि एक को हटा दिया तो दूसरे का मीनिंग नहीं समझ में आ रहा, ठीक है। नेक्स्ट है और, ये और हम किसके लिए यूज करते हैं, जब हमारे पास दो बातें होती हैं जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, या। आपके क्वेश्चन पेपर में आपने हर बार देखा होगा ओ आर और लिखा होता है दो क्वेश्चन के बीच में, तो इसका मतलब क्या होता है कि जो और है वो क्या है, चॉइस दी जा रही है, या तो ये करो या तो ये करो, दोनों में से एक करना है। तो और होता है किन्हीं भी दो बातों के बारे में बताने के लिए, जिसको हम हिंदी में या के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है येट। येट <clears throat> का मीनिंग होता है अभी, ठीक है, अभी भी या अभी तक, इस तरह से भी यूज कर सकते हो, ठीक है, या अब तक, अब तक यूज कर सकते हो। सो, सो मीन्स तो, ठीक है। अब देखते हैं सेंटेंस को। फर्स्ट सेंटेंस दे रखा है Abdul is intelligent but his friend dull. Abdul क्या है, इंटेलिजेंट है, लेकिन उसका फ्रेंड जो है वो क्या है, डल है, मतलब इतना होशियार नहीं है पढ़ने में। तो अब्दुल इज इंटेलिजेंट, अगर मैं यहां तक सेंटेंस लिखूं, बट को हटा दूं, तो दूसरा सेंटेंस भी अपने आप में पूरा अर्थ दे रहा है कि his friend डल, ठीक है, his friend, तो अब उस फ्रेंड के उस, उसके फ्रेंड का नाम लिख सकते हैं, तो उस फ्रेंड का नाम किसी का भी नाम लिख सकते हैं। तो बट क्या कर रहा है, दो सेंटेंस के बीच में एक जोड़ का काम कर रहा है, ऐसा नहीं लग रहा है कि उस एक जो सेंटेंस है वो दूसरे के ऊपर डिपेंड है, ठीक है। तो अब्दुल इज इंटेलिजेंट बट जो लेकिन जो उसका फ्रेंड है वो क्या है, वो हम वो डल है। अब कंजक्शन जो है ना वो आपके ट्रांसलेशन में भी आपकी हेल्प करेंगे, बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। आपको हिंदी में कोई लाइन दे रखी है, अब आपको उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, तो कंजक्शन बहुत अच्छा काम करते हैं और कंजक्शन से रिलेटेड ट्रांसलेशन आता है और वो ज़रूर आएगा। तो यहाँ पे आपको ट्रांसलेशन में भी हेल्प मिल जाएगी। हम मॉडल पेपर करेंगे तो वहाँ आप खुद देखिएगा कि आपको लगेगा कि, कि हमने कंजक्शन करके कितनी अच्छी चीज़ें कर ली। क्वेश्चन आंसर्स कराऊँगी तब भी आपको इन सभी की हेल्प से काफ़ी चीज़ें आप कर पाओगे कि हाँ अच्छा इसका मीनिंग ये होता है। आपको क्वेश्चन आंसर तो ऐसे तो है नहीं कि पूरे चैप्टर्स के याद रहेंगे, आप एक अंडरस्टैंडिंग रखोगे कि हाँ उस चैप्टर में ऐसा ऐसा हुआ था, हिंदी में हमको पता है, इंग्लिश में हमको बनाना है, टेंस हमने पढ़ लिए हैं, अब क्या करना है, सिर्फ कंजक्शन को यूज करते हुए अपने आंसर को लिखना है, तो वो आप कर पाओगे, जिसकी वजह से, कंजक्शन की वजह से। ठीक है, नेक्स्ट है we can cook dinner tonight. हम या तो क्या कर सकते हैं, आज खाना बना सकते हैं रात का, और we can eat left over, या फिर क्या कर सकते हैं, जो बचा हुआ है उसी को खा ले। लेफ्ट ओवर मतलब जो बचा हुआ खाना है उसी को ही खा ले। तो यहाँ पे हम क्या दे रहे हैं, या, ठीक है, यहाँ हमने क्या कहा था, लेकिन। Okay, Rohan plays basketball well, Rohan जो है वो बास्केटबॉल जो है वो अच्छा खेलता है। Yet his favourite sports is cricket, जबकि उसका फेवरेट स्पोर्ट्स जो है वो क्या है, अभी भी, या अभी भी बोलते हैं, अभी भी लगा देना, अभी बोल देना, ठीक है, येट के लिए आप अभी भी समझ लेना हिंदी में कि yet his favourite sports is cricket, जबकि अभी भी उसका क्या है, अभी भी उसका फेवरेट स्पोर्ट्स जो है वो क्रिकेट है। ठीक है, नेक्स्ट है the days are long for it is June. Days जो हैं, दिन जो है वो बहुत लंबे हैं, क्यों है, कारण बता रहे हैं, क्योंकि जून है, जून में दिन जो होते हैं वो बड़े होते हैं, इसके बारे में बता रहे हैं। तो यहाँ पे फॉर जो है एज अ कंजक्शन नहीं यूज हो रहा है, यहाँ पर फॉर क्या बता रहा है, कारण बता रहा है। और आपको कैसे लगेगा कि फॉर क्या है, कंजक्शन है या नहीं है, आपको फॉर से पहले कॉमा दिखेगा तो आप समझ पाओगे कि अच्छा यहाँ पर एक सेंटेंस ब्रेक हुआ है, अब यहाँ से फॉर से स्टार्ट हो रहा है, ये हमको एज अ कंजक्शन दिख रहा है, एज अ कारण बता रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है she did not work so she failed. वो अच्छे से काम, उसने काम अच्छे से नहीं किया तो वो क्या हो गई, फेल हो गई। सो वो फेल हो गई, तो वो फेल हो गई। तो यहाँ पे सो के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, तो, ठीक है, सो मीन्स तो, तो वो फेल हो गई। तो ऐसे सारे जितने भी कंजक्शंस हैं उनको हम क-, किसके लिए यूज करते हैं, दो सेंटेंस होते हैं उनको सिर्फ जोड़ने के लिए यूज करते हैं। अब आपको अगर इसको और इजी वे में समझना है तो इसके लिए एक फॉर्मूला बोल दिए या छोटी सी ट्रिक समझ लीजिए जो I think काफी बच्चों को पता होगी। इसे हम कहते हैं फैन बॉयज। ठीक है, तो आप इससे याद रख सकते हो, एफ से फॉर, ए से एंड, एन से नॉर, बी से बट, ओ से और, वाई से येट एंड सो से एस से सो, ठीक है। तो ये क्या है, फैन बॉयज, जिसको हम कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन के लिए समझ सकते हैं कि कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस में ये सारे चीजें यूज होती हैं। क्लियर। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस क्या होते हैं कि दो सेंटेंस होंगे, दो वर्ड्स होंगे, उनको ज्वाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, इन जो भी कंजक्शंस हैं इनको यूज करते हैं और उससे हम अपनी बात जो है एक बात से दूसरी बात में स्विच करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट समझते हैं सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस। सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस क्या होते हैं, ये हमको हेल्प करते हैं किसमें, कोई भी जो हमारा इंडिपेंडेंट या फिर मेन क्लॉज है, यानी जिसको हम अलग से पूरा पूरा सेंटेंस लिख लें, उसको हम क्या कहते हैं, हमारा मेन क्लॉज कहते हैं। और with another dependent sub clause जो होते हैं वो उसके साथ ऐड होते हैं। अब इस चीज को एक सेंटेंस, एक एग्जांपल से समझते हैं जहां से आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो सेंटेंस है I met an old man when I was walking, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझना है कि क्या होता है मेन क्लॉज, क्या होता है डिपेंडेंट क्लॉज, ठीक है। तो मेन क्लॉज जो इंडिपेंडेंट होता है, जिसको अलग से लिख दो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर कौन सा ऐसा सेंटेंस है, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये सेंटेंस जो दे रखा है आपको, I met an old man, मैं एक ओल्ड मैन से मिला। इस सेंटेंस को आप अलग से कहीं पे भी बोल दो, कहीं लिख दो, सामने वाले को बात समझ में आ जाएगी कि अच्छा ये एक ओल्ड मैन से मिला है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे कि अगर आपने व्हेन आई वॉज वॉकिंग ये सेंटेंस लिख देते हो तो सामने वाले को ये बात पूरी पूरी तरीके से समझ में नहीं आएगी कि व्हेन आई वॉज वॉकिंग, जब मैं वॉक कर रहा था, था तो फिर आगे क्या हुआ, <clears throat> यानी सामने वाले को बात समझ में नहीं आई कि बात कहाँ से शुरू हुई थी, क्या बोलना चाहता है, इसके आगे कुछ और बोलना चाहता है, क्या बात है, नहीं समझ में आ रहा है। तो जो बात, जो भी सेंटेंस किसी दूसरे सेंटेंस के ऊपर डिपेंड होता है और उसको अगर हम अलग से लिख दें तो उससे पूरा पूरा अर्थ जो है वो नहीं मिलता है। वो हमारे, अ, कौन से सेंटेंस होते हैं, जिसको हम कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहते हैं। हमने क्लॉज के टाइम पे पढ़ा था, उसको हम कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहते हैं। और इन कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में हम क्या यूज करते हैं, सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस यूज करते हैं, जो कि हमारा क्या दिख रहा है, व्हेन। तो जिस, जो भी हमारा इंडिपेंडेंट, जो भी हमारा डिपेंडेंट क्लॉज होगा उसके अंदर जो हमारा, अ, कंजक्शन यूज हो रहा होगा वो हो रहे होंगे हमारे सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ से ये चीज़ समझ में आ गई, जो ये लाइन लिखी हुई थी ये आपको यहाँ पे मैंने एक सेंटेंस से समझा दी। नेक्स्ट है कौन कौन से होते हैं, बहुत सारे होते हैं, that, so that, if, unless, until, till, before, after, so long as, as long as, because, why, where, when, while, whether, how, who, which, as, if, as soon as, and then, as, since, etcetera, बहुत सारे होते हैं। लेकिन क्या किया है, इस सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस को इन्होंने 9 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। 9 पार्ट्स में डिवाइड हो गए हैं।
टाइम बेस पे, रीज़न बेस पे और मैनर बेस पे कि किस तरह से तरीके के अकॉर्डिंग, तो इसके अकॉर्डिंग नाइन प्लेसेस के अकॉर्डिंग कैसे बोला जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग नाइन पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। तो हम वन बाय वन समझते जाते हैं, फिर उसके बाद हम समझेंगे कोरिलेटिव कंजक्शंस। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ से आपको राइटिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो देखो आ, कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल क्या दे रखा है, I know that God is everywhere. हम जानते हैं क्या कि गॉड जो है वो हर जगह है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा ट्राई किया है कि मैं हिंदी में भी इनको लिख दूं ताकि आपको हेल्प मिल जाएगी थोड़ी सी, कि कभी भी आपके सामने अगर हिंदी में सेंटेंस होगा तो आपको थोड़ी सी हेल्प मिल जाएगी कि अच्छा हाँ, मैं इस सेंटेंस में ये वाला कंजक्शन यूज़ करके अपने सेंटेंस को आगे रीराइट कर सकते हैं। तो क्या दे रखा है, I know, मैं जानता हूँ या मैं जानती हूँ, दैट गॉड इज एवरीवेयर, कि भगवान जो है वो सब जगह। तो हमारे सेंटेंस में भी क्या आया कि भगवान जो है वो सभी जगह हैं। तो I know क्या है, यहाँ पर हमारा मेन सेंटेंस है, और दैट गॉड इज एवरीवेयर हमारा क्या है, डिपेंडेंट क्लॉज है, उसके ऊपर डिपेंड है। अगर आप इसको लिख दो कहीं पर दैट गॉड इज एवरीवेयर, कि गॉड सभी जगह हैं, तो क्या आगे बोलेंगे हाँ तो इसका क्या आगे बताओ क्या, तो यहाँ से सेंटेंस पूरा कंप्लीट नहीं समझ में आता है। नेक्स्ट देखिए, I can't buy the book since I have no money. अब सिंस देखते ही हमें लग रहा होगा कि सिंस तो टाइम के लिए यूज करते हैं, है ना, तो सिंस टाइम के लिए भी यूज करते हैं, सिंस एक रीजन के लिए भी यूज करते हैं। ठीक है, तो उसका मतलब है कि जब आप कोई रीजन बता रहे हो क्योंकि ये चीज इसलिए हुई, तब भी हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, I can I can't buy the book since I have no money. मैं जो हूँ बुक नहीं खरीद बुक नहीं खरीद सकता क्योंकि क्या है, क्योंकि मेरे पास मनी नहीं है। अब यहाँ पे हम बिकॉज लगा सकते थे, बिकॉज भी लगा सकते हो। जैसे हम वाई के लिए, वाई अगर हमारा कोई क्वेश्चन वाई से होता है तो हम उसके लिए क्या बोलते हैं, क्योंकि, क्योंकि करके यूज करते हैं। तो आप जब बिकॉज यूज करते हो तो बिकॉज इसलिए यूज किया जाता है, और सिंस कब यूज किया जाता है उसको समझ लो कि बिकॉज हम तब यूज करेंगे जब हमको रीजन अच्छे से पता नहीं है, हमको रीजन बताना है। और सिंस हम तब यूज करते हैं जब कुछ कुछ अंडरस्टूड होता है, सामने वाले को शायद थोड़ा बहुत हिंट होता है कि हम क्यों ये चीज़ नहीं कर पा रहे हैं, या जस्ट सिर्फ इन्फॉर्म करके बता रहे हैं, इन्फॉर्म कर रहे हैं, तब हम यूज़ करते हैं सिंस को। बट आप सिंस को वैसे ही समझो कि सिंस जो है वो क्योंकि के लिए भी यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो I can't buy the book, मैं बुक नहीं खरीद सकता क्योंकि मेरे पास क्या नहीं है, मनी नहीं है, तो सिंस को यूज़ किया है। नेक्स्ट, वी ईट, हम खाते हैं, दैट वी मे लिव, जिससे कि हम क्या कर सकें, जी सकें। तो यहाँ पर दैट यूज़ करते हैं कोई भी सेंटेंस में हम किसी बात के बारे में बताने के लिए। तो यहाँ की यूज़ किया है या जिससे की यूज़ किया, तो हिंदी में अर्थ बहुत सारे निकल जाएंगे, आप तो बस सिर्फ कंजक्शन को समझो कि कंजक्शन कैसे ऐड होते हैं। लेबर हार्ड, आ, मतलब क्या कह रहे हैं कि मेहनत अच्छी करो, ऐसा ना हो कि क्या हो जाए, you should fail, आप फेल हो जाओ। तो लेस्ट का मीन्स क्या होता है, ऐसा ना हो कि, ठीक है। और ये हमने मॉडल में भी समझा था कि लेस्ट और शुड के साथ बीच में हम क्या लगाते हैं, यू लगाते हैं। ये मॉडल वर्ब में हमने देखा था कि ऐसा ना हो कि ये हो जाए, तब हम यूज करते हैं। प्लीज वेट, यहाँ वेट करो, अनटिल जब तक आई केम बैक, जब तक मैं ना आ जाऊँ, सॉरी आई कम बैक, जब तक मैं ना आ जाऊँ तब तक वेट करो। तो अनटिल जो है वो किसके लिए यूज करते हैं, जब तक, ठीक है, जब तक मैं नहीं आ जाऊं। तो यहाँ पर जो है सेंटेंस जो दे रखा है जब तक, एक होता है टिल, एक होता है अनटिल, दोनों ही सेम यूज होते हैं, लेकिन टिल जो यूज करते हैं हम उसके लिए जब तक बोलते हैं, और अनटिल का मतलब होता है जब तक मैं नहीं आ जाऊं, जब ऐसे नहीं वाला ना कि जब तक मैं नहीं आऊं, जब तक मैं नहीं कहूं, तब के लिए यूज करते हैं अनटिल को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब नाइन पार्ट्स जो मैंने बताया कि नाइन पार्ट्स में हमने कैसे कैसे डिवाइड किया उनको समझते जाते हैं। According to meaning, meaning meaning के अकॉर्डिंग नाइन पार्ट्स में डिवाइड है। पहला दे रखा है टाइम। टाइम समय की बात हो रही होगी जब वहां पर यूज करेंगे। क्या क्या होता है, when, while, before, after, since, as long as. Since देखो यहाँ पे टाइम के लिए भी आ गया, as long as, so long as, as soon as, as, till, until मैंने अभी बता दिया आपको, ठीक है। तो इनके लिए यूज करते हैं। अब सेंटेंस को देखते हैं क्या दे रखा है। I saw a man of two heads, मैंने दो आदमी वाला, दो सर वाला आदमी देखा। When, when मतलब होता है जब, जब मैंने क्या किया था, जब मैं वॉक कर रहा था या जब मैं वॉक कर रही थी तो मैंने दो सर वाला आदमी देखा। तो व्हेन को हम किसके लिए यूज करते हैं, जब, ठीक है, हिंदी में जब यूज करते हैं तब। When, sorry, my friend called on me, मेरे फ्रेंड ने मुझे कॉल किया while I was taking tea, जब मैं क्या कर रही थी, चाय बना रही थी या चाय बना रहा था, तब मेरे फ्रेंड ने कॉल किया, तब हमने वाइल को यूज किया। अब व्हेन और वाइल दोनों को ही मीनिंग में क्या निकल रहा है, जब ही निकल रहा है। तो आप यहाँ पे अगर व्हेन लगाओगे तो भी वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है I shall look after him. I shall look after, look after का मतलब क्या होता है, देखभाल करना। I shall look after him, मैं उसकी देखभाल करूंगा as long as he is here, जब तक वो यहाँ पर है तब तक मैं क्या करूंगा, उसकी देखभाल करूंगा। तो जब तक, सेंस क्या आ रहा है, जब तक। नेक्स्ट है वेट here, यहाँ रुको, टिल I कम, जब तक मैं ना आ जाऊं तब तक यहाँ पर रुक जाओ। नेक्स्ट है डोंट ओपन द डोर, दरवाजा मत खोलना, until I tell you to do so, जब तक मैं तुम्हें ना कहूं तब तक तुम्हें दरवाजा नहीं खोलना है। तो टिल, जब तक मैं ना आऊं तब के लिए यूज कर रहे हैं। I wait till I come, यहाँ वेट करो जब तक मैं आऊँ। और यहाँ पर क्या कह रहे हैं, डोंट ओपन द डोर, दरवाजा नहीं खोलना जब तक मैं ना खोलने के लिए कह दूं तब तक, जब तक मैं ऐसा करने के लिए ना कह दूं तब तक नहीं करना है। नेक्स्ट है the train had started before I reach the station. Before हमने समझा था टेंस के टाइम पे भी कि बिफोर यूज करते हैं जब बिफोर क्या है कि पहले कोई दो काम है जिसमें एक काम पहले हो रहा है दूसरा काम बाद में हो रहा है, तब हम इस तरह से सेंटेंस को यूज करते हैं जिसमें अगर बिफोर आ रहा है तो सेंटेंस में क्या करते हैं, पहले हम उसे पास्ट परफेक्ट से करते हैं, बाद में बिफोर के बाद वाला जो सेंटेंस है उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, हम पास्ट सिंपल यूज करते हैं, यानी काम जो पहले हुआ है। अब देखो यहाँ पे सेंटेंस क्या दे रखा है, the train had started before I reach the station. मेरे स्टेशन पहुंचने से पहले ट्रेन जो है वो स्टार्ट हो चुकी थी। तो यहाँ पे आप क्या कह रहे हो, ट्रेन स्टार्ट हो चुकी थी, मेरे पहुंचने से पहले ट्रेन स्टार्ट हो चुकी थी। तो ट्रेन स्टार्ट होना पहले हुआ, मेरा पहुंचना बाद में हुआ। तो जो काम पहले हो जाता है उसके लिए हम पास्ट किसको यूज करते हैं, परफेक्ट को यूज करते हैं, और बाद वाले काम के लिए हम किसको यूज करते हैं, पास्ट सिंपल को यूज करते हैं। क्लियर? तो ये एक टाइम के बेस पे हो गया। नेक्स्ट आता है प्लेस। प्लेस के लिए हम क्या क्या यूज करते हैं, वेयर। अब वेयर तो हम क्वेश्चन डब्ल्यू एच वर्ड के लिए भी यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर वेयर मतलब है जहां। नेक्स्ट है वेर एवर। वेर एवर का मतलब होता है जहां कहीं। ओके, वेंस मीन्स होता है कहाँ से। तो जब आप बोलते हैं जहां तुझे पसंद हो, जैस जहां तुझे रहना पसंद हो, तो जहां हम किसके लिए यूज कर रहे हैं, वेयर के लिए। जैसे I know, मैं जानता हूँ, वेयर ही लिव्स, कि जहां वह रहता है। तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, जहां वह रहता है मैं वो जगह जानता हूँ। अब आप ये देखो, आपने आई लिखा I know, फिर आप लिख रहे हो where he live, where he lives. तो आपको समझ में आ रहा है कि सेंटेंस अगर वेयर ही लिव्स बोलते हो, जहां वह रहता है, कहाँ रहता है, किधर रहता है, कौन रहता है, आपके अंदर बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, सामने वाला अपनी बात कंप्लीट नहीं कर पा रहा है, तब हम सामने वाले को बताते हैं कि ये क्या है, कंप्लीट नहीं है। कंप्लीट कैसे होगा, जब इसके साथ मेन सेंटेंस जो है वो जुड़ जाएगा, तब ये कंप्लीट बन जाएगा। गो, जाओ, वेर एवर you like, जहां कहीं तुम्हें अच्छा लगता हो, जहां तुम्हें अच्छा लगता हो वहां जाओ। थर्ड, थर्ड देखो क्या दे रखा है, she never told us, उसने हमसे कभी नहीं कहा कहाँ से, आ, मतलब वेंस she had come, कि वह कहाँ से आया है, आई है, ये उसने हमें कभी नहीं कहा। तो इस तरह से कहाँ से आया है, कहाँ से आया आई है, वहां के लिए हमको कई बार होता है ना सेंटेंस में कहाँ से आ गया, तो आप उसको कैसे यूज करोगे, तो वहां पर ये सारे जो शब्द हैं वो कंजक्शन ही होते हैं। आपको पता होना चाहिए कि हिंदी में उसे क्या, हिंदी का क्या है और इंग्लिश में उसे क्या बोलते हैं। तो कहाँ से तो हमको ये समझ आ जाएगा कि कुछ वेयर वेयर से ही आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या है, वेंस, ठीक है। तो वेंस का मीनिंग ये आपने आपके लिए शायद नया होगा, वेंस मीन्स होगा कहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट है कॉज या फिर रीजन। अगर आप किसी चीज का कारण बता रहे हो तो कारण कैसे बता रहे होगे, जैसे हम कोई भी वाई से क्वेश्चन होते हैं तो हम कैसे बोलते हैं, बिकॉज करके लिखते हैं, एज करके भी लिखते हैं, या फिर आप सिंस करके भी लिख सकते हो, क्योंकि सिंस का मीनिंग क्या होता है, सिंस का मीनिंग होता है चूंकि।
ठीक है, चूंकि होता है because means क्योंकि, एज मीन्स होता है किसी भी कारण के लिए हम जो बताते हैं उसको एज को हम कारण की तरह भी यूज करते हैं, एज को हम जैसे के लिए भी यूज करते हैं, ठीक है। तो I like her because she is laborious, वो मैं उसे पसंद करता हूँ या पसंद करती हूँ क्योंकि वो क्या है, परिश्रमी है। नेक्स्ट है I will buy a car, मैं एक कार खरीदूंगा या खरीदूंगी क्योंकि मेरी वाइफ की क्या है, ये डिजायर जो है उसकी इच्छा है, वो इच्छा करती है किसकी, कार की, इसलिए। नेक्स्ट है टेक अ रेस्ट, रेस्ट करो एज you are tired, क्योंकि तुम क्या हो, टायर्ड हो। तो अब यहाँ पे आप एज लिखा है, मैम यहाँ पे because लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। Take a rest because you are tired, क्योंकि तुम थकी हुई हो, तो आप because भी लिख सकते हो, सिंस भी लिख सकते हो, इसके लिए हम यूज करते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पे क्या होता है, because और सिंस के लिए मैंने आपको बताया था कि because में आप किसी बात का पूरी तरह से आंसर दे रहे हो, किसी चीज का कारण बता रहे हो जिसका सामने वाले को पता नहीं है। लेकिन जैसे कार के बारे में बात हो रही है तो कार क्या होगा, इच्छा होगी तभी खरीद रहे होंगे, पैसे होंगे तभी खरीद रहे होंगे, नहीं खरीद रहे हो क्योंकि पैसे नहीं होंगे, मतलब रीजन जो है सामने वाले को कुछ कुछ समझ में आ रहा है। तो जहां पर आपको लगता है कि सामने वाले को रीजन पहले से ही थोड़ा बहुत हिंट में पता होगा, तब हम सिंस को यूज करते हैं। बिकॉज को हम तब यूज करते हैं जब पता है कि सामने वाले को इसका आंसर पता ही नहीं होगा। जैसे हमसे क्वेश्चन में जो पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, वहां पर अगर वाई लग के पूछा गया है तो उसका मतलब ये नहीं है कि उनको पता है, उसका मतलब ये है कि हमको उसको आंसर अच्छे से करके बताना है, तब हम बिकॉज को यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, डी कंडीशन। कंडीशन क्या है, अगर आपके सामने क्या आ जाए if, as if, only if, unless, provided या फिर वेदर, ये सारी चीजें आ जाए तब आपको क्या यूज करना है। तो मैं आपको थोड़ा सा थोड़ा सा हिंदी में बता देती हूँ। इफ हम जो बोलते हैं ना अगर, यदि, ठीक है, इसके लिए हम इफ को यूज करते हैं। एज इफ को यूज करते हैं जब हम हिंदी में बोलते हैं मानो कि, ठीक है, तब यूज करते हैं। और ओनली इफ को यूज करते हैं हम यदि, ठीक है। और अनलेस, अनलेस अपने आप में नेगेटिव होता है जो किसी कंडीशन के बारे में बताता है, ठीक है। तो अनलेस एक कंडीशन होता है जो अपने आप में नेगेटिव होता है, तो अनलेस आप एक नेगेटिव फॉर्म में यूज करते हैं। नेक्स्ट है प्रोवाइडेड। प्रोवाइडेड मतलब होता है जब बोलते हैं ना बशर्त तुम्हें ये चीज करनी होगी, तब हम प्रोवाइडेड लिखते हैं। वेदर मीन्स होता है चाहे, चाहे तुमको अच्छा लगे चाहे तुमको अच्छा नहीं लगे, चाहे तुम मानो चाहे तुम ना मानो, तब हम कैसे यूज करते हैं, तब हम वेदर को यूज करते हैं। तो वेदर जब होगा, वेदर के साथ हम यूज करके कैसे बताते हैं कि चाहे तुम्हें अच्छा लगे चाहे नहीं लगे, शायद एक सेंटेंस भी होगा, हाँ यहाँ पे है, I will give you freedom, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, if you will, if you give me blood, अगर तुम मुझे क्या दोगे, ब्लड दोगे। तो यहाँ पे कंडीशन दिख रही है ना कि भाई मैं ये करूंगा अगर तुम ये करोगे, मैं ऐसा करूंगा तो अगर तुम ये करोगे। तो जब आपको ऐसा लगता है कि मुझे किसी चीज़ के बारे में बताना है कि ये, ये जैसे ये वाले सेंटेंस जो है आप इस टाइप का जो है कंजक्शन वो आप किस में यूज करते हो, अपने लेटर में यूज कर सकते हो। तो I will enhance your salary, मैं तुम्हारी सैलरी जो है वो इनहेंस कर दूंगा, अच्छी कर दूंगा। इफ यू वर्क सिंसियरली, अगर तुम क्या करोगे, अच्छे से काम करोगे। I will watch this film, मैं ये फिल्म जो है वो देखूंगा। वेदर यानी चाहे पापा लाइक्स इट और नॉट, चाहे पापा लाइक करें चाहे ना करें, मैं तो ये फिल्म देखूंगा या देखूंगी। यू कांट पास, तुम पास नहीं हो सकते अनलेस यू वर्क हार्ड, अगर तुम वर्क जो हार्ड वर्क जो है वो हार्ड नहीं करोगे तो तुम पास नहीं हो सकते। तो अब आप यहाँ पे देखो, मैं आपको एक अच्छी सी चीज समझा रही हूँ, उसको अच्छे से समझना। देखो अब यहाँ पे क्या लिखा है, यू कांट पास, तुम पास नहीं हो सकते अनलेस यू वर्क हार्ड, यदि तुम क्या नहीं करोगे, वर्क नहीं करोगे अच्छे से, तो तुम क्या नहीं होगे, पास नहीं होगे। तो यहाँ पे आप हिंदी में क्या बोल रहे हो, अगर तुम अच्छे से काम नहीं करोगे या अच्छे से वर्क नहीं करोगे, हार्ड वर्क नहीं करोगे तो तुम पास नहीं हो सकते, ऐसा बोल रहे हैं हम। यहाँ पे मैंने क्या बोला, हिंदी में बोल रही हूँ नहीं, लेकिन मैंने यहाँ पे तो कहीं नॉट लिखा ही नहीं है कि यू, अगर तुम अच्छे से कड़ी मेहनत नहीं करोगे, हार्ड वर्क नहीं करोगे, मैं नहीं बोल रही हूँ, लेकिन यहाँ पे नहीं का तो कोई सेंस है ही नहीं। तो अनलेस जो होता है वो नेगेटिव सेंस में अपने आप को नेगेटिव बताता है। कोई भी बात अगर आप नेगेटिव सेंस में कह रहे हो, कोई कंडीशन जो है आप नेगेटिव में बोल रहे हो, तब आप अनलेस को यूज करते हैं। अब आप ये, मैं यही सेंटेंस एग्जाम में ऐसा ही आएगा एग्जैक्टली, मैं अभी आपको यहाँ पे डिस्कस कर देती हूँ। अगर आपके पास सेंटेंस कैसे आएगा, आपके पास सेंटेंस ये बनकर आ जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि अब इसको चेंज करो इफ कंजक्शन के साथ और फिर से रीराइट करो। ये सेंटेंस है, इसमें मैं आपको अब इफ देता हूं या देती हूं, जो भी पेपर में होगा। अब आपको इसको फिर से रीराइट करना है, तब आप क्या करोगे, तब आप लिखोगे if you don't work hard, क्योंकि अब क्या करना पड़ेगा, अब हमको बताना पड़ेगा कि यहाँ पर नॉट नहीं है, अनलेस अपने आप में नेगेटिव था, लेकिन अब नेगेटिव नहीं है, लेकिन मुझे सेंटेंस का फील तो वही बताना है ना। तो आप क्या करेंगे, गलती हम ये कर देंगे, हम ये गलती कर देंगे, हम लिख देंगे इफ लिख के if you work hard you can't pass, तो सेंटेंस तो गलत हो गया। इफ यू वर्क हार्ड, अगर तुम कड़ी मेहनत करोगे तो तुम पास नहीं हो सकते, ये तो रॉन्ग हो गया ना। तो इसके लिए क्या करना है आपको, इसके लिए आपको नॉट डालना पड़ेगा सेंटेंस में कि if you don't work hard, अगर तुम अच्छे से कड़ी मेहनत नहीं करते हो, यू कांट पास, तो तुम पास नहीं हो सकते। ठीक है, तो इस तरह से आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है और ऐसे ही आएगा कंजक्शन आपका क्वेश्चन में, इसी तरह से आएंगे। आपको कोई भी कंजक्शन के साथ सेंटेंस मिलेगा और आपसे कहा जाएगा कि अब इसको चेंज करके इस वाले कंजक्शन से बना दो।
ठीक है, जैसे दो सेंटेंस आ जाएंगे उसमें आपको कोई भी एक और सेंटेंस दे देंगे। दो तरह से क्वेश्चन आएगा, या तो बना हुआ ही आएगा ऑलरेडी और कहा जाएगा कि इसमें ये वाला कंजक्शन ऐड करके अब क्वेश्चन अब फिर से बनाओ, या फिर क्या आएगा कि पहले से ही दो सेंटेंस दे रखे होंगे आपको और कोई एक कंजक्शन दे देंगे और कहेंगे कि इसको यूज करते हुए इस दो सेंटेंस को एक सेंटेंस में फ्रेम करो। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, अनलेस अपने आप में नेगेटिव बताता है। नेक्स्ट है I shall let you go, मैं तुम्हें जाने दूंगा, only if you speak the truth, लेकिन तब जब तुम क्या बोलोगे, सत्य बोलोगे, तभी मैं तुम्हें जाने दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट है वी ही बिहेव्ड, वे बिहेव करता है as if nothing had happened, वो ऐसे बिहेव करता है जैसे मानो कि कुछ हुआ ही नहीं है। तो मानो कि ऐसे जो जो शब्द हैं उनके लिए हम क्या यूज करते हैं, एज if. ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। पर्पस, पर्पस क्या होता है, जब हमें पता है किसी पर्पस से, किसी काम से की वजह से या किसी उद्देश्य की वजह से हम कोई काम करने वाले हैं, उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, हम ये वाले कंजक्शन यूज करते हैं। जैसे दे रखा है so that, lest, in order that, that, इन सभी को यूज करते हैं। We eat, हम खाते हैं ताकि या कि वी मे लिव, ताकि हम जी सकें। ठीक है, नेक्स्ट है she works hard, वह काम करती है, कड़ी मेहनत करती है, वह काम करती है, सो that, ताकि वो क्या कर सके, she may पास, ताकि वो पास हो सके। ठीक है, नेक्स्ट वी अर्न मनी, हम मनी अर्न करते हैं इन ऑर्डर that, जिससे कि, अभी हिंदी में आता है ना जिससे कि, हम जब सेंटेंस लिखते हैं हमको पता ही नहीं होता जिससे कि का क्या लिखें। In order that we may be happy, जिससे हम क्या रहते हैं, हैप्पी रहते हैं। हम जितनी मनी, हम अगर मनी जो है वो अर्न करते हैं, जिससे हम क्या हो जाते हैं, हैप्पी हो जाते हैं। क्लियर। एफ, एफ क्या दे रखा है, रिजल्ट और इफेक्ट्स, यह परिणाम बतलाता है। क्या परिणाम बतलाएगा, कोई रिजल्ट बताएगा कि जैसे दे रखा है ही वर्कड सो मच, वो बहुत वर्क करता है, and that he fell ill, जिसकी वजह से वो क्या हो गया है, बीमार हो गया है। तो जहां पर हम परिणाम बताते हैं कि ये ऐसा हुआ है, क्यों हुआ है, क्योंकि इस वजह से हुआ है कि ये बहुत ज़्यादा काम करता है जिसकी वजह से वो बीमार हो गया है। ही रन सो स्लो, वो कैसे रन करता है, वो रन करता है बहुत ही slow, that he was soon out of the race, जिससे वो क्या हो जाएगा, रेस से आउट हो जाएगा। तो जहां पर हम रिजल्ट की बात करते हैं वहां हम किसको यूज करते हैं, वहां हम that, सो that या फिर सच that को। अभी ये जो सो that और सच that है इनको मैं आपको आगे और अच्छे से डिटेल में बताऊंगी जब हम को रिलेटिव कंजक्शन जो यूज करेंगे वहां पर इनका ज्यादा अच्छे से यूज होगा, वहां मैं अच्छे से बताऊंगी। Mohan is, Mohan is such a rascal, Mohan क्या है, एकदम रास्कल है, रास्कल मीन्स होता है दुष्ट है, दैट एवरीबॉडी डिसलाइक हिम, इसलिए क्या करते हैं सभी लोग उसको पसंद नहीं करते हैं, ऐसा हम कह रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम कोई बात है उसका हम क्या बता रहे हैं, परिणाम बता रहे हैं, भाई ऐसा है जिसकी वजह से ये सब चीजें हो रही हैं। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
आगे है कंपैरिजन। जब आप दो चीजों के बीच में कंपैरिजन बताते हो तो कंपैरिजन कैसे होगा, देन, एज मच एज या फिर एज। तो देन कौन सा वाला है ये, T H A N then, एक आता है T H E N then, then वो वाला नहीं, ये देन जो है वो कंपैरिजन के लिए होता है। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं ना, सॉरी इंग्लिश में हम यूज भी करते हैं, मैथ्स में भी यूज करते हैं, लेस देन, मोर देन, ठीक है। तो ये वाली चीजें क्या है, हम किसी के कंपैरिजन कर रहे हैं तब यूज करते हैं। This novel is as interesting as that, ये नॉवल जो है वो उत-, इतन-, उतनी ही इंटरेस्टिंग है जितनी कि वो, यानी किसी और नॉवल के बारे में बोल रहे हैं। I like her as much as I like you, मैं तुम्हें, मैं उसे उतना ही पसंद करता हूँ जितना कि तुम्हें, ठीक है। तो ऐसे बोल रहे हैं। Vinita is taller than Shweta, Vinita जो है वो टॉलर है किससे, श्वेता से, ठीक है। तो यहाँ पर सब जगह आप देखोगे तो कंपैरिजन हो रहा है कि भाई नॉवल जो है वो उतनी ही इंटरेस्टिंग है जितनी कि वो वाली, मैं तुम्हें उतना ही पसंद करता हूँ, मैं तुम्हें उस, मैं उसे उतना ही पसंद करता हूँ जितना कि तुम्हें। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं। तो कंपैरिजन के लिए हम किसको यूज करते हैं, इन त-, इस तरह से यूज करते हैं ये वाले कंजक्शंस को। अब जैसे मान लो आ जाता है वो उतना ही अच्छा है जितने की तुम, तो यहाँ पे अच्छे के लिए फिर क्या कर लिख देंगे, यहाँ पे हम गुड लगा देंगे, एज गुड एज, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि कैसे हमको यूज करना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट है कंसेशन या फिर कॉन्ट्रास्ट। कॉन्ट्रास्ट मतलब होता है किसी चीज का विरोध करना, कि जब हम बोलते हैं कि जबकि मैं ये चीज़ करना चाहता था, हालांकि मैं ये चीज़ करना चाहता था, यद्यपि मैं ये करना चाहता था, इसके बावजूद भी मैंने ऐसे किया। तो जब ऐसे जब विरोध वाली चीज़ें आती हैं जिसमें आप एक सेंटेंस में दूसरी सेंटेंस की बात के लिए विरोध वाली चीज़ कर रहे हो, तब हम यूज़ करते हैं किनको, इन वाले कंजक्शंस को यूज़ करते हैं। और कौन-कौन से कंजक्शंस हैं वो हैं जैसे हमारे सामने though and although, though and although दोनों सिमिलर ही होते हैं। किस लिए यूज़ किए जा रहे हैं, जब हम क्या बोलते हैं हिंदी में जैसे बोलते हैं ना, हालांकि मैं ये चीज़ करना चाहता था, ठीक है, हालांकि हो गया, या फिर कहते हैं हम यद्यपि, ठीक है, इसके लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हाउएवर। हाउएवर का मीनिंग भी यही होता है, हालांकि या यद्यपि, लेकिन इन दोनों के बीच में फिर डिफरेंस क्या है, कैसे यूज़ करें किसी चीज़ को, तो वो सेंटेंस से समझेंगे अभी हम। नेक्स्ट है इवन इफ। इवन इफ का मतलब होता है जब बोलते हैं ना भले ही ये चीज़ हो जाए, भले ही हम कमज़ोर हैं लेकिन हम कड़ी मेहनत करेंगे, तो भले ही। अब आप सोचो आपके सामने सेंटेंस आ जाता है ट्रांसलेशन करने के लिए और उसमें भले ही ये चीज़ हो जाए, और सोचे कि भले ही का मीनिंग क्या होता है, भले ही को क्या बोलते हैं, तो भले ही के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, इवन इफ। नेक्स्ट आगे है not with standing. Not with standing का मीनिंग होता है के बावजूद भी, ठीक है, के भी, के बावजूद भी, इस तरह से यूज करते हैं। अब सेंटेंस देखते हैं, सेंटेंस से और हमको क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट सेंटेंस क्या दे रखा है, he is on, he is not honest, वो ईमानदार नहीं है, हालांकि वो क्या है, ही इज वेरी रिच, मतलब वो अमीर है, उसके बावजूद भी वो ईमानदार नहीं है, ऐसा कह रहे हैं। तो जब इस तरह से सेंटेंस आ रहा है तो हमें क्या यूज करें, अब, अब जैसे सेंटेंस आ जाता है ही कि वह अमीर होने के बावजूद भी ईमानदार नहीं है। अगर ये सेंटेंस है तो हमको ट्रांसलेशन करने में बावजूद वाले सेंटेंस में हमको समझ में आएगा कि बावजूद के लिए क्या लगा है। तो ऑल्दो कभी भी किसी चीज के लिए क्या होता है, ऑपोजिट, यानी कि किसी का विरोध करने के संबंध में बोला जाता है। नेक्स्ट है she is honest, वह ईमानदार है, हालांकि वो क्या है, गरीब है, वो गरीब है फिर भी वो ईमानदार है, ऐसा कह रहे हैं, तो भी हम क्या यूज करते हैं, अब फिर भी आ सकता है, हालांकि भी आ सकता है, तो इस तरह से आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है I will support you, मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा, even if I am in trouble, भले ही मैं ट्रबल में होऊंगा, भले ही मैं परेशानी होऊंगा, परेशान रहूंगा, लेकिन मैं तुम्हारी हेल्प जरूर करूंगा। नेक्स्ट है ही पास द एग्जामिनेशन, उसने एग्जामिनेशन पास कर लिया, notwithstanding he was not only prepared, किसके बावजूद, जबकि वो प्रिपेयर्ड भी नहीं था, उसके बाद भी उसने क्या कर लिया, एग्जाम जो है वो पास कर लिया। तो उसके बाद भी, उसके बावजूद भी, तब हम ये यूज करते, जो के लगाया मैंने तो उसके लिए उसके, उनके, तो ये आपके लिए अंडरस्टूड होगा कि जिसके लिए भी कहा जा रहा है, तो उसके बावजूद भी उसने क्या कर लिया, एग्जाम को पास कर लिया। नेक्स्ट है I didn't support him, however I didn't oppose him, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि मैं जो हूँ उसको सपोर्ट नहीं करता, हाउएवर फिर भी I didn't oppose him, यानी मैं फिर भी उसके लिए क्या हूँ, उसके खिलाफ नहीं हूँ, मैं उसे पसंद नहीं करता हूँ, मैं उसको सपोर्ट नहीं करता हूँ, पसंद नहीं है, मैं उसको सपोर्ट नहीं करता हूँ, फिर भी मैं उसके लिए क्या हूँ, उसके लिए उसके विरुद्ध नहीं हूँ, भले सपोर्ट नहीं करता हूँ लेकिन उसके खिलाफ भी नहीं हूँ, ऐसा हम जब कहते हैं तब हम हाउएवर को यूज़ करते हैं। तो हाउएवर को अगर देखा जाए तो उसको आप फिर भी भी बोल सकते हो, हालांकि भी कह सकते हो, ठीक है, कुछ भी बोल सकते हो। तो इस तरह से कंजक्शंस जो हैं वो इस तरह से यूज किए जाते हैं। एक और है जिसको हम कहते हैं मैनर। मैनर मीन्स क्या होता है, जब हम किसी का तरीका बताते हैं, किस तरीके से किया जा रहा है कोई चीज, तब यूज करते हैं। जैसे आप किसी के बिहेव से बोल रहे हो कि मानो ऐसा लग रहा है, तो अभी भी हमने जैसे देखा था एज if, मतलब मानो कि ऐसा कर रहा है। सो एज, सो एज कब यूज करते हैं, जब हम किसी के बारे में बोल रहे होते हैं, किसी नेगेटिव सेंस में कहना चाहते होंगे, तब हम सो एज को यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है एज, जैसे हम बोलते हैं कि एज दिस दिस दिस, तब यूज करते हैं। जैसे क्या दे रखा है, we reap as we sow, हम जैसा बोते हैं वैसा ही काटते हैं, वैसा ही हमको मिलता है। तो जैसे के लिए मतलब जो करते हैं वैसा ही मिलता है, तब हम एज को यूज करते हैं। She talks, वह बात करती है as if, as if means मानो कि she was a queen, जैसे कि वो एक रानी थी, बात ऐसे करती है जैसे कि रानी थी, तो हम बोलते हैं ना मानो बात ऐसे कर रही है जैसे कि कहीं की रानी हो। तो जब हम इस तरह से यूज करते हैं तब हम क्या यूज करते हैं, मानो कि, यानी कि एज if. तो यहाँ से आपको काफी हेल्प मिल जाएगी कंजक्शंस में। नेक्स्ट आता है हमारा थर्ड जो हमने देखा था कोरिलेटिव कंजक्शंस, जो क्या करते हैं, रिलेट करते हैं हमारे किसी भी दो चीज़ों को, दो सेंटेंस को, दो वर्ड्स को, जिनको रिलेट करते हैं, और ये हमेशा कैसे होते हैं, एक पेयर में होते हैं। तो देखते हैं कौन कौन से हैं। कोरिलेटिव कंजक्शंस होते हैं ऐसे कंजक्शन जो पेयर में यूज होते हैं, और वो कौन कौन से हैं। एक होता है ईदर और, neither nor, though yet, both and, such as, such that, so as, as so, या फिर scarcely when, not only but also, no sooner than, whether or and rather than. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो either, neither, though yet, both and से आपको आ सकता है, सच that से आपको आ सकता है, नॉट ओनली बट ऑल्सो से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो इसको देखेंगे, इसके सेंटेंसेस देखेंगे कैसे यूज करते हैं। फर्स्ट देखते हैं sentence number one, either you और your brother has done it. या तो तुम या तुम्हारे भाई ने यह किया है। तो जब हम बोलते हैं या तो तुमने या तुमने, दो लोगों के बारे में बात कर रहे हो, या तो तुमने या तुमने, इन दोनों में से किसी ने किया है, तब हम ईदर को यूज करते हैं। तो ईदर कैसे यूज करना है, आपको ध्यान रखना है ईदर को यूज करते वक्त जहां भी आप ईदर और और को यूज कर रहे हो उसका हमेशा तरीका एक होना चाहिए। जैसे आपने जो भी ईदर लिया है तो ईदर के बाद आपका सब्जेक्ट या जिसके बारे में कह रहे हो, चाहे वो एडजेक्टिव हो या सब्जेक्ट हो, जिसके बारे में आप कह रहे हो, तो ईदर, ईदर के साथ आपका सब्जेक्ट, फिर जो और आएगा और के साथ आपका दूसरा सब्जेक्ट, ऐसा होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पेयर जो है वो सही नहीं लगा रहे हो। अगर आपने ईदर जो है किसी सब्जेक्ट, किसी नाउन के बाद लगाया है तो और के बाद भी आपको क्या लगाना है, नाउन लगाना है। गलती हम कहाँ करते हैं, जैसे यहाँ लिखा हो, लिखा है अगर she is either mad और सैड, ठीक है, तो आपको ध्यान देना है कि अगर मैंने ईदर लिखा है तो ईदर के बाद मेरा जो भी मैं वर्ड लिख रहा हूँ, जो, जो भी लिख रहे हैं वो वर्ब हो तो वर्ब रहेगा। अगर यहाँ वर्ब है तो इधर भी वर्ब रहेगा। अगर यहाँ सब्जेक्ट जो भी प्रोनाउन या प्रोनाउन है तो वहां पर भी नाउन या प्रोनाउन होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपने यहाँ लिखा she is either mad और सैड, अगर ये तो बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ईदर के बाद मैंने ये लिखा है। अगर मैं इसको कैसे लिखती हूँ, either she is mad और सैड, अगर ये लिखा आता है आपके पास सेंटेंस तो ये हो जाएगा रॉन्ग। क्यों? क्योंकि ईदर के बाद क्या होना चाहिए, ईदर के बाद जो भी आप ले रहे हो, जैसे she is mad ले रहे हो तो ऐसा का ऐसा और के बाद भी सेम होना चाहिए कि और के बाद भी आपका एक कोई सब्जेक्ट होना चाहिए, फिर जाके आप उसके बारे में लिखोगे कि she is mad या फिर she is sad, जो भी आप लिख रहे हो। तो मेरे को समझाना सिर्फ ये है कि जब भी आप ईदर या और लोगे तो आपको जैसा सब्जेक्ट आप ईदर के साथ ले रहे हो वैसा ही आपको और के साथ भी सेट बनाना है। ऐसा नहीं बनाना है कि शी के साथ, ईदर के साथ आपने she is mad लिया, फिर और के साथ सिर्फ सैड आ रहा है। और के साथ भी आपको एज इट इज ईदर जैसा ही कंटेंट पूरा का पूरा लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वाला गलत हो जाएगा, ये वाला सही है। और ये क्यों सही है हमने रीजन देख लिया। अब आपको एग्जाम में कैसा मिलेगा, एग्जाम में आपको एज इट इज इसी टाइप से मिल सकता है। क्या मिल जाएगा, जैसे लिखा आ जाएगा शी इज मैड, फिर डॉट लगाएगा शी इज सैड, और आपसे कहा जाएगा कि ईदर और से आपको इसको फिर से लिखना है। तब आपको ध्यान देना होगा कि मुझे कैसा लिखना पड़ेगा। आपको लिखना पड़ेगा जो आपको कॉमन लगता है उसको पहले लिख लो। क्या कॉमन है इसमें, शी इज, शी इज, ये मुझे दोनों कॉमन लग रहे हैं तो दोनों कॉमन हैं तो उनको पहले उठा के लिख दो। शी इज, अब अपना लगाओ पहला सेट, ईदर मैड और sad, then full stop, clear, ठीक है। नेक्स्ट देखो, neither her mother nor his sister met me. अब यहाँ पे भी सेम जैसे ईदर का चल रहा था वैसे ही नीदर का चलेगा, लेकिन किस सेंस में होगा, नेगेटिव सेंस में होगा। नीदर मीन्स होता है ना तो तुम ना तो तुम, यानी यहाँ पे क्या कह रहे हैं, नीदर योर ब्रदर, ना ही तुम्हारा भाई, नॉर यू हैव डन, और ना ही तुमने किया है, ठीक है। तो कोई भी काम है ना तो तुमने किया है ना तुम्हारे भाई ने किया है। जब इस तरह से बोलते हैं ना तो तुमने ना तो तुमने, या तो तुमने या तो तुमने, तो ईदर और नीदर नॉर को आप हिंदी में डाल दो समझने के लिए, या तो ना तो, ठीक है। और हमेशा किसकी होगी, टू चॉइस होगी। मेरी हैंडराइटिंग थोड़ी सी हो सकती है बेकार से। नेक्स्ट है नीदर हर मदर, मैं एक सेकंड इसको इरेज कर देती हूँ, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कहा जा रहा है neither her mother nor his sister met me, ना तो उसकी मम्मी और ना ही उसकी बहन जो है मुझसे मिली। तो यहाँ पे ना तो वो ना तो हमेशा क्या होंगी, दो चॉइस होंगी। आपने देखा होगा कि नीदर के बाद क्या लगाया मैंने, उसका भाई जो है वो लगाया, फिर नॉर के बाद भी क्या है, यू लगाया, मतलब दो सब्जेक्ट हैं। सेम ऐसे ही नीदर में भी हमने यहाँ पे भी देखा her mother and her sister. ऐसा नहीं था कि हमने ये लिखा neither her mother nor met his her sister, नहीं लिखा है सामने, जैसा दे रखा है। अगर सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट लगाओगे, नाउन है तो नाउन लगाओगे, वर्ब है तो वर्ब लगाओगे, जैसा दे रखा है वैसा आपको ईदर के लिए भी वैसा ही अप्लाई करना है और, और के लिए भी वैसा ही अप्लाई करना है। नेक्स्ट है although I was ill yet I worked.
अब ऑल्दो किसके लिए यूज करते हैं? हालांकि ना, हालांकि या यद्यपि, हालांकि मैं बीमार था तब भी मैंने क्या किया, काम किया। तो येट मतलब होता है तब भी, तो ऑल्दो के साथ आप तब, अ, येट जो है वो लगाना, बट मत लगाना, बट रॉन्ग हो जाएगा। येट हमेशा ऑल्दो के साथ हमेशा येट लगाया जाता है। तो although I was ill yet I worked. Next है he is both a singer and a dancer. वो क्या है, दोनों है, सिंगर भी है डांसर भी है। तो बोथ और एंड, इसके लिए भी क्या करना है, इसके लिए भी सेम वही होता है। अगर आपने सब्जेक्ट लिया है तो सब्जेक्ट के साथ लगाना है, यानी बोथ, then आप जिसके बारे में बात कर रहे हो वो, उसके बाद एंड, और उसके बाद जिस और सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे हो वो, ठीक है। तो इस तरह से आपको सेंटेंस को बनाना आना चाहिए। नेक्स्ट है I don't like such man as tell lies. मुझे वो आदमी जो है वो पसंद नहीं है जो क्या करते हैं, झूठ बोलते हैं, जो झूठ बोलते हैं, ऐसे लोग जो हैं, I don't like such man, ऐसे मैन। तो सच का मीन्स क्या होता है, ऐसा, ठीक है, ओ सॉरी, ठीक है, सच मीन्स होता है ऐसे मैन जो क्या करते हैं, झूठ बोलते हैं। तो सच एज जो होते हैं, सच एज को कैसे यूज किया जाता है, सच, फिर जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके लिए बोल रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति, ऐसे पर्सन जो झूठ बोलते हैं, तो इस तरह से बनता है। तो ये सारी चीजें कैसे चलती है, पेयर में चलती है। नेक्स्ट है he is so weak that he can not walk. तो सच दैट तो हमने देख लिया कि सच दैट में तो आपको कोई एक सब, ये देखो जो डॉट दे रखा होता है इसका मीनिंग ये होता है कि यहाँ पे कुछ अलग एक फिगर आएगा, उसके बाद जाके आपका दैट लगेगा। अब नेक्स्ट क्या आ रहा है, नेक्स्ट है सो that. So that, तो सो that के लिए क्या होता है, सो that के लिए हमेशा आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, कोई एक एडजेक्टिव मिलेगा। तो सो, फिर सो के साथ आपको कोई एडजेक्टिव होगा, then that, और उसके बाद आप क्या लगाओगे, सब्जेक्ट लगाओगे अपना। जैसे यहाँ दे रखा है क्या, ही इज सो वीक, वो बहुत वीक है, that he can not walk, इसलिए वो क्या नहीं कर पाता, वो वॉक नहीं कर सकता है, ऐसा बताया जा रहा है। तो वो क्या है, बहुत वीक है। तो यहाँ पे क्या बना है, ये एक एडजेक्टिव है, कमजोरी क्या है, एक एडजेक्टिव है। तो ही इज सो वीक, तो जब भी ऐसे सो और दैट का अगर होगा कॉम्बिनेशन, तो सो के साथ हम क्या लगा रहे हैं, adjective. He so weak that he can not walk. Next eight देखिए, no sooner did he seen me than he fled away. तो नो सूनर और देन, ये दो बन रहे हैं इसके साइड, ठीक है। तो ये कब यूज होते हैं, बोलते हैं ना ज्यों ही उसने देखा त्यों ही उसने ये कर दिया, या जैसे ही उसने देखा वैसे ही उसने ये कर दिया, तो ज्यों ही बोला जाता है ना, जब ज्यों ही त्यों ही। तो no sooner did he seen, ज्यों ही उसने मुझे देखा, त्यों ही मैंने क्या किया, मैं भाग गया, ठीक है। फ्लेड अवे मतलब वहां से भाग गया या वो भाग गया। तो इस तरह से आपको जितने भी पेयर मिलेंगे वो कैसे मिलते हैं, आपके दो पेयर के साथ मिलेंगे, और ईदर और नीदर और और बोथ एंड, ये इस तरह से बनाने होते हैं आपको कि एक जो भी आप सेट लोगे उसके साथ आपका सब्जेक्ट आएगा, फिर उसके साथ आपको क्या आएगा, उसके साथ एक आपका ऑप्शन आएगा और आएगा, फिर और के बाद फिर से आपको एक सब्जेक्ट लगाना पड़ेगा। ऐसे बनाओगे। अभी मैं आपको एक एक्सरसाइज दिखाऊंगी, वहां से आपको मैं बताऊंगी कि किस तरह से आपको ध्यान रखना है और कैसे सेंटेंस बनेगा और उसके साथ आप किस तरह से प्रैक्टिस करो, ठीक है, क्योंकि लिखते वक्त हम गलती कर देंगे, वो गलती कहाँ होगी उस पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रैक्टिस करिएगा कंजक्शंस को और अच्छे से समझने के लिए, उसको पढ़िए, उसको प्रैक्टिस में लाइए और जितना भी आपका राइटिंग है उसमें ये सारी चीज़ें जो है ऐड ऑन करके अपना आंसर बनाइए। नेक्स्ट देखते हैं प्रैक्टिस। प्रैक्टिस में क्या दे रखा है, he both is a singer and a dancer. First sentence देखो और उसी का जस्ट सेकंड सेंटेंस देखो, he is both a singer and a dancer. तो कौन सा सही लग रहा है? एक में लिखा हुआ है he both is a singer, कि वो दोनों क्या हैं, सिंगर हैं एंड डांसर हैं। तो यहाँ पे तो क्या बन रहा है, यहाँ तो बोथ के बाद, क्योंकि पेयर क्या है, एक बोथ है एक एंड है, तो जैसा बोथ के पास में होना चाहिए वैसा ही इसके यहाँ पे भी, एंड के यहाँ पे भी होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पर is a singer लिखा है, यहाँ पर सिर्फ अ डांसर लिखा है, तो ये चीज सही नहीं है। सही चीज क्या है, सही चीज ये है कि he is both a singer and a dancer, यानी बोथ के बाद आपका एक सब्जेक्ट आ रहा है, फिर एंड के बाद एक आपका सब्जेक्ट आ रहा है। अगर यहाँ पे अगर कोई वर्ब भी आती है तो भी बोथ के बाद वर्ब आनी चाहिए, फिर आपकी कोई वर्ब आनी चाहिए। जो भी बनाओ आपका एक जैसा बनना चाहिए, सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट, फ्रेज है तो फ्रेज, जैसा भी है वो सिमिलर होना चाहिए दोनों जगह पर। नेक्स्ट है Ankit both got a prize and a scholarship. तो अंकित को दोनों मिले हैं प्राइज और स्कॉलरशिप, लेकिन यहां से पढ़ के समझ में नहीं आ रहा है सही, क्योंकि ये वाला सही है। अंकित गॉट बोथ, बोथ क्या क्या, एक प्राइज एंड अ स्कॉलरशिप, तो दो चीजें हो गई। Next, not only she is intelligent but also laborious. अब यहाँ पे देखो ये वाला सेंटेंस और ये वाला सेंटेंस दोनों देखते हैं, दोनों में से कौन सा सही लग रहा है? दोनों में से जो सही है वो ये वाला सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी वही रूल अप्लाई होगा। वो रूल क्या है? वो रूल है कि हमको क्या करना चाहिए, जो भी आपको कॉमन दिख रहा है उसको पहले उठा के लिख दो। क्या कॉमन दिख रहा है इसमें से? एक सिर्फ she is है जो अलग से दिख रहा है, तो she is को पहले लिख लो। She is, अब ये सेंटेंस कैसे मिलेगा मैं आपको बताती हूँ सेंटेंस कैसे मिलेगा। आपको क्वेश्चन वैसे मिलेगा एग्जाम में, she is intelligent, ठीक है, फिर दूसरा मिल जाएगा she is laborious. Okay, ये दो सेंटेंस मिलेंगे, ब्रैकेट में दिया जाएगा रीराइट द सेंटेंस। कंजक्शन कौन सा यूज करवाएँगे, कंजक्शन यूज करवाएँगे नॉट ओनली बट ऑल्सो। अब आप बनाओगे, कैसे बनाओगे भाई, आप बनाओगे, आपको देखना है कि दोनों सेंटेंस में क्या कॉमन दिख रहा है। कॉमन दिख रहा है शी इज, शी इज, उसको पहले लिख लो, ठीक है, तो उसको पहले लिख लिया हमने शी इज। उसके बाद आपको क्या लग रहा है, शी इज के बाद अब मुझे क्या करना है, एक इंटेलिजेंट है, एक लेबोरियस है, तो एक के लिए मैं नॉट ओनली लगा दूँगी, दूसरे के लिए मैं बट ऑल्सो लेबोरियस लगा देंगे। तो she is not only intelligent but also laborious, ठीक है, वो इंटेलिजेंट ही नहीं बल्कि मेहनती भी है। Next, he not only is a poet but also a dramatic. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, वो पोएट ही नहीं बल्कि वो ड्रामेटिक भी हैं, मतलब ड्रामा वामा भी करते हैं। तो यहाँ से ये वाला रॉन्ग हो जाएगा, हम ये वाले को करेक्ट मानेंगे क्योंकि जैसा नॉट ओनली के बाद अ पोएट है वैसा ही बट ऑल्सो के बाद अ ड्रामेटिक है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि कैसे हमसे मिस्टेक हो सकती है। एक सेंटेंस करते हैं, ठीक है, एग्जाम में एग्जैक्टली और भी किस किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। एक बार सेंटेंस करते हैं, अगर आपके पास सेंटेंस लिखा है if you don't work hard you can not pass, ठीक है, ये आपको सेंटेंस मिला है और आपको कहा जाएगा ब्रैकेट में डाल देंगे और कहेंगे लिखो इसको अनलेस, ठीक है, अनलेस के साथ इसको रीराइट करो। हम क्या करेंगे, हम जो है इफ की जगह उस लिखा होगा अनलेस को जो है इफ की जगह पर यूज करके अपने सेंटेंस को फिर से लिखो। हम कहेंगे अरे बहुत ईजी है, इफ जो दे रखा है, सॉरी इसको मेरे को कैपिटल बनाना था, इफ जो है इसको तो यूज करके बनाना, तो इफ के जगह मैं अनलेस लिख देती हूँ। चलो unless you don't work hard you can not pass, ठीक है, ये यहाँ तक बन गया, ठीक है, ये यहाँ तक बन गया। अब आपसे आपने ये सेंटेंस बना दिया और आपको लग रहा है ये तो बिल्कुल सही है, मैं तो सही बनाया है, लेकिन ये सही नहीं है। इसको पढ़ के देखो, पढ़ने से क्या आ रहा है, मैंने आपको जब अनलेस के बारे में बताया था मैंने कहा था कि अनलेस जो है अपने आप में नेगेटिव बता रहा है। अब सेंटेंस क्या आ रहा है, फर्स्ट वाले सेंटेंस से क्या मीनिंग निकल रहा था, if you don't work hard, अगर आप कड़ी मेहनत नहीं करोगे तो आप पास नहीं हो सकते, ठीक है। दूसरे वाले में क्या है, unless you don't work hard, अगर आप जो है वो हार्ड वर्क नहीं करते हो तो आप पास नहीं होते हो। तो ये सेंटेंस थोड़ा सा वो नहीं लग रहा है कि गलत बन गया है कि हम इसी के लिए कह रहे हैं कि unless you don't work hard. तो यहाँ पर हमको क्या करना चाहिए, यहाँ का हमको क्या करना पड़ेगा, अनलेस जो है अपने आप में नेगेटिव है तो उसके लिए हमको डोंट को हटाना पड़ेगा, क्योंकि नेगेटिव ये ऑलरेडी अपने आप में नेगेटिव मीनिंग लेके चलता है। तो हम बोलेंगे अनलेस you work hard, अगर तुम वर्क हार्ड नहीं करोगे you can not pass, तुम पास नहीं हो सकते। ठीक है, तो ये सेंटेंस ऐसे बनेगा, जो डोंट है इसको हमें हटाना पड़ेगा, तभी ये नेगेटिव सेंस, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव अपने आप में फिर से पॉजिटिव बन जाएंगे, तो इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा, जो डोंट है उसको कट करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको अगर कट करेंगे तो अब सेंटेंस क्या बनेगा, अब सेंटेंस बनेगा unless you work hard you can not pass, तुम पास नहीं, अगर तुम work hard, work hard work नहीं करोगे तो तुम पास नहीं हो सकते। तो ऐसे ऐसे चीज़ें आएंगी, तो आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना होगा। सेंटेंस देखो, उस सेंटेंस से बनाना सीखो, प्रीवियस पेपर जो है उनको देखो कि वहाँ पर कैसे कैसे कंजक्शंस पूछे गए हैं आपको क्वेश्चन में, और हम क्वेश्चन पेपर करेंगे वहाँ भी हम प्रैक्टिस करेंगे कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं कंजक्शन में और कैसे हमको उनको करना होता है। ठीक है, तो आज की क्लास यहीं तक ही है। I hope आपको कुछ को समझ में आएगा, एक बार में समझ में नहीं आएगा क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है, तो मैंने ट्राई किया है अपनी तरफ से जितना अच्छे से समझा सकूं। और फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। आपको लगता है कि मुझे इन दो कंजक्शंस में प्रॉब्लम आती है मैम, इसको कब इसको कब यूज़ करना है, तो मैं आपको वो क्लियर कर दूंगी, ताकि आप जब करो उसे यूज़ करो तो आपका एक क्लेरिफिकेशन हो कि हाँ मैम इसको ऐसे करते हैं। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.